Hello everyone, my name is Trivesh and watching my YouTube channel. आज के इस वीडियो में भी आप लोगों को कुछ फ्रेजेस, कुछ वोकेबलरी मिलने वाली है, सेंटेंस के स्ट्रक्चर्स मिलने वाले हैं। ध्यान से वीडियो को देखिएगा। और अगर जो भी लोग हैं जो अभी हमारी क्लासेस ज्वाइन करना चाह रहे हैं, सैटरडे संडे वाली भी बेसिक से चल रही है, किसी को अगर एक्टिव पैसिव सेंटेंस आते हैं उसके बाद की चीज़ उनको कवर करनी हो, मोर देन welcome. और हमारी संडे को भी एक स्पेशल क्लास रहती है, मास्टर क्लास, सारे बैच के बच्चे उसमें अलाउड रहते हैं। वहाँ पर हम मेजर टॉपिक्स के ऊपर बात करते हैं, कंडीशनल्स, पॉजिटिव्स लाइक this, और जो भी हमारे और बड़े टॉपिक्स हैं, बी, हैविंग, ठीक है। तो आपका रिवीजन भी होता रहेगा और आपको एक्स्ट्रा क्लासेस भी मिलती रहेंगी और आपकी normal Monday to Friday classes भी रहेंगी। तो हर तरीके से आपकी जो प्रैक्टिस है वो होती रहेगी। तो मतलब बच्चे वो चाहिए जो खुद पढ़ना चाहें, वो मुझे बच्चे चाहिए जो खुद पढ़ना चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं, और आपको हर चीज़ में, हर चीज़ में आपको सपोर्ट मिल रहा है। और ये मास्टर क्लास का, एक्स्ट्रा क्लासेस का मैं कोई फ़ीस अभी ऐड नहीं कर रहा हूँ, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आज की वीडियो भी आप देखिएगा, शुरू से हम देखते हैं, समझते हैं और चीज़ों को नोट डाउन कर लीजिए जो भी चीज़ आपको इंपॉर्टेंट लगे। देखिए, पहला सेंटेंस है, कुछ गलत बोला मैंने। ये एक सवाल है। कई बार ऐसा होता है कि हम सवाल पूछते हैं लेकिन सिर्फ टोन से और एक्सप्रेशन से समझ में आता है कि सवाल है, वरना कोई क्वेश्चन वर्ड या हेल्पिंग वर्ब का कुछ रोल नहीं होता है। जैसे ये हो कि कुछ गलत बोला मैंने, पूरा क्वेश्चन देखा जाए तो वो ऐसा निकलेगा कि क्या मैंने कुछ गलत बोला, ऐसा सेंस आएगा। लेकिन हमने कैसे कहा सेंटेंस को, कुछ गलत कहा मैंने, कुछ गलत बोल दिया क्या मैंने, वो वाला सेंस। इंग्लिश में भी अगर आप चाहो तो बिना उसके क्वेश्चन, क्वेश्चन फॉर्मेशन दिए हुए एक नॉर्मल फॉर्मेशन के अंदर भी आप बना सकते हो, ठीक है, कि I said something wrong, लेकिन मैंने यहाँ पर नॉर्मल क्वेश्चन रख दिया है। तो सवाल ऐसा है जिसका जवाब हम यस या नो में दे सकते हैं। तो जब हमें ऐसा सवाल मिले जिसका आंसर आप यस या नो में दे सकते हो, तो उसमें हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले आती है। और अगर क्वेश्चन ऐसा है जिसका यस और नो में नहीं दे सकते, वहाँ पर डब्ल्यू एच पहले आ जाता है हेल्पिंग वर्ब से। बस इतनी छोटी सी चीज़ है, ठीक है। क्या सेंटेंस के शुरू में लग रहा है और यस और नो में आप आंसर दे रहे हो तो हेल्पिंग वर्ब से शुरू हो जाएगा। अगर बीच में आ गया, क्या तुमने खाना खा लिया और तुमने क्या खाया, ठीक है, तो जो पहला क्वेश्चन है क्या तुमने खाना खा लिया, इसका आंसर हम यस और नो में दे सकते हैं, लेकिन तुमने क्या खाया इसका नहीं दे सकते। तो जहां पर यस और नो में नहीं दे सकते हैं उनमें क्या होगा, उसमें डब्ल्यू एच से पहले, मतलब डब्ल्यू एच सबसे पहले आएगा और फिर हेल्पिंग वर्ब आएगी। तो यहाँ पर यस और नो में दे सकते हैं कि कुछ गलत बोला क्या मैंने। पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, हेल्पिंग वर्ब लगेगी did, so did I say something wrong, did I say something wrong, क्या मैंने कुछ गलत बोल दिया क्या। ये कह रहा है शक की कोई गुंजाइश ही नहीं है, शक की कोई गुंजाइश ही नहीं है।
इस सेंटेंस में एक प्रॉपर टर्म हम यूज करते हैं, there is no room for doubt. ठीक है, रूम का मतलब क्या होता है? रूम का मतलब सिर्फ कमरा नहीं होता, रूम का मतलब जगह भी होता है, स्पेस, एक स्पेस जो हम बोलते हैं तो उस स्पेस को रूम भी बोलते हैं। ठीक है, या there is no room in car, कि गाड़ी में स्पेस नहीं है, जगह नहीं है बैठाने की किसी को भी। क्रिकेट जो लोग खेलते हैं उनको पता होगा, या फिर कमेंट्री अगर आप सुनते हो कि उसने बहुत ही अच्छा रूम लिया और फिर, अ, शॉट मारा, तो रूम मतलब उसने जगह देखी कि हाँ इस जगह में शॉट मार सकता हूँ, तो रूम अवेलेबल। तो रूम एक स्पेस के सेंस में यूज़ होता है, जगह, खाली जगह, उस सेंस में हम रूम का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर सेंटेंस क्या बना, शक की कोई गुंजाइश ही नहीं है, मतलब शक के लिए तो कोई जगह ही नहीं है। So there is no room for doubt. और देयर का यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत से लोग इस देयर के यूज़ को नहीं जानते और ना ही वो ठीक से कर पाते हैं। तो देयर का जो मतलब होता है, देयर का यहाँ पर होता है कि जब हम किसी चीज़ के एग्जिस्टेंस प्रेजेंस की बात करते हैं, होने या ना होने की, कि वो चीज़ एग्जिस्ट करती है या नहीं करती है, तब हम वहाँ पर देयर का यूज़ करते हैं। ठीक है, जैसे कि मैं बस इतना बोलूँ कि यार एक सवाल है, so there is a question, शक की कोई गुंजाइश ही नहीं है। अब यहाँ पर सब्जेक्ट ही नहीं है कोई भी, ठीक है, कि कोई काम कर रहा है, किसी के पास कुछ नहीं, यहाँ पर सिर्फ किसी चीज़ के होने या ना होने की बात कर रहे हैं। कमरे में एक लड़का है, so there is a boy in room, कोई कुछ काम नहीं कर रहा, सिर्फ यहाँ पर होने ना होने की है। सो शक की कोई गुंजाइश ही नहीं है। So there is no room for doubt. आपको नॉट नहीं लगाना है, नो का ही यूज़ करना है। प्रेजेंट की बात कर रहे हो तो इज एम आर, पास्ट में वॉज वर, फ्यूचर में will be. तो प्रेजेंट की कोई जगह ही नहीं है। So there is no room for doubt, कि शक की तो कोई गुंजाइश ही नहीं है, शक के लिए तो कोई जगह ही नहीं है। तुम भी आम महिलाओं की तरह हो, मतलब टिपिकल वुमन। टिपिकल का मतलब होता है बाकी सब की तरह, बाकी सब, ठीक है यार। एक टिपिकल, अ, मैन, टिपिकल मैन मतलब बाकी आदमियों जैसा एक आदमी, ठीक है। तो वहाँ पर हम टिपिकल का यूज़ करते हैं। तो सेंटेंस हमारा क्या बना कि तुम भी आम महिलाओं की तरह हो। इस सेंटेंस में कोई एक्शन तो है नहीं, यहाँ पर ये इसको बोलते हैं स्टेट ऑफ बीइंग, कि हम सिर्फ एक कंडीशन बताते हैं कि कोई कैसा है, कहाँ है, कब है। और यहाँ पर एक कंडीशन की जब हम बात करते हैं तो वो आता है स्टेट ऑफ बीइंग के अंदर। हालांकि बैच के अंदर हमारा स्टेट ऑफ बीइंग का पूरा टॉपिक आने वाला है। स्टेट ऑफ बीइंग एक बहुत इंपॉर्टेंट और बड़ा टॉपिक है। फिलहाल अभी हमारा जो मंडे टू फ्राइडे है उसमें चल रहा है वुड। तो हमने वुड समझा, वुड बी समझा, अभी would have, would have been रह गया है, क्योंकि वुड भी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Most of the times we are not sure whether we are going to use would और विल. ठीक है, चलिए, तुम भी आम महिलाओं की तरह हो, so you are also like all typical woman. ठीक है, वुमन एम ई एन, एस नहीं लगाना है, वुमेन एक होती है, वुमन ज़्यादा की बात होती है। So you are also all typical woman, कि तुम भी बाकी महिलाओं की तरह हो।
ये बात तुमने छेड़ी थी, है ना, ये बात तुमने छेड़ी थी, ये भी एक पूरा फ्रेज है, एक पूरा टर्म है। इसको हम बोलते हैं यू ब्रॉच दिस टॉपिक। अब देखो जो टर्म है ब्रॉच्ड, इसका मतलब है किसी चीज़ को लेकर आना, कोई चीज़ मिट्टी में दबी हुई है उसको उखाड़ना, एक वो वाला सेंस जाता है ना, हम बोलते हैं अरे मिट्टी पाओ यार, क्यों दबे मुर्दे उखाड़ रहे हो, तो वो जो टर्म आती है वो इंग्लिश में हम बात करते हैं ब्रॉच्ड। तो ये बात तुमने छेड़ी थी, तो you broached this topic not I, ठीक है। तो तुमने ये बात तुमने छेड़ी थी, so you broached this topic. Next sentence ये कह रहा है तुम्हें एक अमीर लड़का चाहिए, ठीक है। अब ये चाहिए, इस चाहिए पर बहुत लोग गलती कर देते हैं, क्योंकि स्कूल में जो हमें बता दिया जाता है शुड दिमाग में लगा दिया, शुड कि भाई चाहिए के लिए शुड, लेकिन ऐसा नहीं है। शुड का मतलब है जहां पर हम किसी सलाह की बात कर रहे हैं, ठीक है। मुझे एक पेन चाहिए, पेपर चाहिए, टाइम चाहिए, सुकून चाहिए, ये शुड में नहीं आता। और ये छोटी सी है बात, लेकिन मुझे नहीं पता था कि इतने लोग कंफ्यूज्ड होंगे इसमें, लेकिन जब मैं पढ़ाता हूँ बच्चों को तब मुझे ये चीज़ पता चलती है कि मोस्टली ज़्यादातर बच्चों ने यही रटा हुआ है कि शुड का मतलब है चाहिए, तो तुम्हें एक अमीर लड़का चाहिए। यहाँ पर वांट का यूज़ होगा, नीड का यूज़ होगा, यहाँ शुड का यूज़ मत करना बिल्कुल भी। तो तुम चाहती हो उस सेंस में जाएगा, और ये सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट ही है कि तुम एक अमीर लड़का चाहती हो, तुम्हें एक अमीर लड़का चाहिए। सो you want, अब यहाँ पर एक्शन क्या है, चाहना, वांट। सो you want, तुम चाहती हो एक अमीर लड़का, अ रिच गाय। अगर इसको नेगेटिव बनाओगे तो वो कैसे जाएगा, you don't want a rich guy, you don't want a rich guy, तुम्हें अमीर लड़का, तुम कोई अमीर लड़का नहीं चाहती हो, ठीक है। तो पूरा सेंटेंस हमारा क्या आया, you want a rich guy, तुम्हें एक अमीर लड़का चाहिए, तुम एक अमीर लड़का चाहती हो, इस तरह से, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, जो तुम्हारे लिए महंगे तोहफे ला सके। ये जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो लोग बैच में हैं, बच्चे जो क्लास में हैं वो तो इस चीज़ को समझ पाएंगे, लेकिन जो लोग अभी क्लास में नहीं हैं वो नहीं समझ पाएंगे। मैंने अभी बा-, बातों बातों में तीन चार चीज़ें बोल दी कि जो लोग बैच में हैं, जो लोग क्लास ले रहे हैं और जो लोग क्लास में नहीं हैं, तीन बार मैंने जो का यूज़ कर दिया। ये वही चीज़ है, जो और जिस बहुत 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 कॉमन है, और ऐसी छोटी छोटी जगह पर ही we get stuck while speaking in English, ठीक है। अभी मैंने क्या बोला, we get stuck while speaking in English. इसमें दो तीन चीज़ें छोटी छोटी सी ऐसी हैं जहां पर आप कंफ्यूज हो जाते हो, ठीक है, कि गेट का यूज़, गेट स्टक और वाइल के साथ I N G. और ये चीज़ छोटी छोटी सी पकड़ पकड़ कर मैंने बच्चों को सिखाई है कि भाई इसको समझो, मोटे मोटे सेंटेंसेस सब सिखा देते हैं, यहाँ छोटी छोटी सी चीज़ों में कन्फ्यूजन क्रिएट होती है, ठीक है। Although I am working on my, uh, course also, देखते हैं कब तक वो कंप्लीट होता है, लेकिन, uh, मैं तभी उस कोर्स के साथ आऊँगा जब मुझे लगेगा कि हाँ ये कोर्स इतना तैयार मैं कर चुका हूँ कि इसको देख के कोई भी इंग्लिश सीख सकता है, ठीक है। एंड I promise कि वो कोर्स ऐसा ही होगा कि आपको उसके अलावा कभी कुछ और देखने की ज़रूरत नहीं पड़े। जो तुम्हारे लिए, अभी सब टॉपिक पर आते हैं, जो तुम्हारे लिए महंगे तोहफे ला सके। अब देखो जो में होता क्या है, अगर हम तीन वर्ड्स का यूज़ करते हैं, विच, what, who. अगर हम इंसान की बात कर रहे हैं तो हु। अगर हम किसी रैंडम चीज़ की बात कर रहे हैं कि जो बात तुमने कल कही थी, जो मैं सोच रहा था, ये बात कहना, सोचना, सुनना, ये तो बहुत रैंडम है, कुछ भी हो सकता है, वहाँ व्हाट। अगर चीज़ें काउंटेबल हों या फिर छोटी सी चीज़ें हों कि जो मूवी तुमने मुझे दी थी मैंने वो देखी, तो वहाँ पर तुमने मुझे तीन चार मूवीज़ दी होंगी, तो वहाँ पर विच आता है। कभी समझ में ना आए तीनों की जगह दैट लगा दो, अगर कुछ भी समझ में ना आए तो तीनों की जगह दैट लगा दो, ठीक है। अभी यहाँ पर जो तुम्हारे लिए महंगे तोहफे ला सके, तो इंसान की बात चल रही है तो यहाँ पर हु का यूज़ करा है। So who can get you. अब गेट का मतलब लेकर आना भी होता है, दिलाना भी होता है, गेट के बहुत सारे मतलब होते हैं। तो तुम्हारे लिए ला सके, तो यहाँ पर गेट का यूज़ किया। तुम्हें दिला सके वो भी गेट के यूज़ में ही आएगा, लेकिन फिलहाल अभी है तुम्हारे लिए ला सके। So who can get you expensive gifts, so who can जो ला सके तुम्हारे लिए, who can get you expensive gifts, जो तुम्हारे लिए महंगे तोहफे ला सके। ये कह रहा है खैर मेरा क्या जाता है। अब यहाँ पर एक बहुत ही प्यारी टर्म है, मेरा क्या जाता है, what have I got to lose, ठीक है। इससे मेरा क्या जाता है, इसमें मेरा क्या जाता है, हम हिंदी में बहुत बोलते हैं और इंग्लिश में भी सेम ट्रिक है। हैज़ हैव का यूज़ करना है और इसके बाद उस बंदे को लगा देना जिसका जाता है, बाकी चीज़ें बिल्कुल सेम रहेंगी। अरे इससे हमारा क्या जाता है, what have we got to lose, ठीक है। तो इसने क्या कहा, खैर, इस खैर के लिए हम क्या लगेंगे, एनीवेज, एनीवेज मेरा क्या जाता है, what have I got to lose, इससे मेरा क्या जाता है। ये कह रहा है मुझे भाषण देने वाले तुम कौन होते हो। इसने कहा मुझे भाषण देने वाले तुम कौन होते हो। भाषण देना, भाषण देने को हम बोलते हैं टू प्रीच। प्रीच आपने देखा होगा कि जो, अ, भाषण देते हैं जैसे चर्च में या कैसे भी, तो उनको हम बोलते हैं प्रीचर। प्रीचर तो प्रीचर होता है प्रीच करने वाला, भाषण देने वाला, समझाने वाला, दूसरों को ज्ञान बांटने वाला। तो इसने उस सेंस में बोला कि तुम मुझे भाषण देने वाले होते कौन हो, ठीक है। So who are you, simple सी बात है कि तुम कौन हो, टू प्रीच मी, मुझे भाषण देने वाले। एक चीज़ यहाँ पर समझ, समझ लो, वैसे तो मैं कई बार बता चुका हूँ, जेरंड और इन्फिनेटिव जिन लोगों को पता है वो समझ पाएंगे। Play, come, sleep, go, eat, run, इनका मतलब भागना, खेलना, कूदना, आना जाना नहीं होता है। इनका मतलब भागो, खेलो, कूदो, आओ, जाओ, उस सेंस में जाता है। अगर नानी ने का सेंस आए तो वहां पर या तो टू लगाओगे और फिर उस वर्ड को लिखोगे खेलना टू प्ले, या फिर प्लेइंग। खेलना हेल्थ के लिए अच्छा है, playing is good for health, या फिर to play is good for health. तुम मुझे भाषण देने वाले, नानी ने आ गया भाषण देना, भाषण देने वाले, तो यहाँ पर who are you preaching me या फिर who are you to preach me, मुझे भाषण देने वाले तुम होते कौन हो, उस सेंस में गया। नेक्स्ट सेंटेंस, तुमने पहले अपनी प्रोफाइल नकली बनाई, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, तो तुमने नकली बनाई अपनी प्रोफाइल। तो प्रोफाइल को नकली बनाना, किसी चीज़ को नकली दिखाना, नकली रखना, उसको हम फेक का यूज़ करते हैं simply. So you faked your profile first, you faked, तुमने नकली दिखाई, नकली बनाई। So you faked your profile first, कि पहले तो तुमने अपनी जो प्रोफाइल है वो नकली दिखाई। तुम्हें लगता है कि ये प्यार है, तुम्हें लगता है, अब लगता कैसे है, think. So do you think, क्या तुम्हें लगता है ये प्यार है, that's love. So do you think that's love, कि तुम्हें लगता है कि ये प्यार है। पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, लगता कैसे है, सोच के। So do you think that's love, कि ये प्यार है। तुम मेरे लुक्स और फेम की तरफ आकर्षित हो, तुम मेरे फेम और लुक्स की तरफ आकर्षित हो। अब देखो, कोई इंसान किसी कंडीशन के अंदर ऑलरेडी है तो वो क्या है, अट्रैक्टेड है, ठीक है। अट्रैक्ट करना मतलब होता है आकर्षित, और वो अगर वो ऑलरेडी आकर्षित है तो वो उस चीज़ की तरफ क्या है, अट्रैक्टेड है। तो इसने कहा कि तुम मेरे लुक्स और फेम की तरफ आकर्षित हो, you are attracted to my looks and fame. Done. तुम्हें एक गुड़िया, तुम्हें गुड़िया चाहते हो, ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट ता है ती है, तुम चाहते हो। So you want a doll, तुम एक गुड़िया चाहते हो। अब देखो फिर जो की बात आ गई, ठीक है। यहाँ पर जो की हम बात कर रहे हैं बेसिकली इसने गुड़िया बोला, लेकिन बात तो इंसान की हो रही है कि तुम ऐसी एक गुड़िया चाहते हो। यहाँ पर विच का यूज़ भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है अगर सिंपली आप दिमाग में गुड़िया को लो। लेकिन अगर गुड़िया की मेटाफर में इंसान की बात कर रहे हैं तो इसने उस सेंस में हु का यूज़ करा है, ठीक है। Who can program, who you can program, जिसको तुम प्रोग्राम कर सको, हु यू कैन प्रोग्राम, जिसको तुम प्रोग्राम कर सको। विच का यूज़ भी कर सकते हो, दैट का यूज़ भी कर सकते हो। और एक चीज़ और है, चाहो तो कुछ भी यूज़ मत करो, जैसे कि you want a doll who you can program, you want a doll that you can program, या फिर you want a doll you can program. तीनों ही तरीके से सेंटेंस बिल्कुल सही है, ठीक है। तो आई थिंक, आई होप चीज़ें अब आपको क्लियर हुई होंगी। कोई डाउट, कोई क्वेरी हो so do let me know the comment section. Video पसंद है लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.